I am back with my another video. Students, आज मैं आपको हिंदी का लेसन पढ़ाने जा रही हूँ जिसका नाम है बचाव। तो आइए बच्चों हम पढ़ते हैं। भूकंप। पृथ्वी के भीतर चट्टानों की परतों के आगे पीछे खिसकने से धरती हिलने लगती है, यही भूकंप है। स्टूडेंट्स, जो हमारी धरती है उसकी जो परत होती है, चट्टानों की परतों के आगे पीछे खिसकने से धरती स्टूडेंट्स हिलने लगती है, तो उसे भूकंप कहते हैं। ओके, इससे छत, दीवारें आदि गिरने लगती हैं। और इससे क्या होता है स्टूडेंट्स, छत और दीवारें गिरने लगती हैं। ऐसे समय हमें तुरंत घर के बाहर खुली जगह में आ जाना चाहिए और ऐसे समय में स्टूडेंट्स हमें घर के बाहर खुली जगह पर आ जाना चाहिए। ओके, या मेज़ लकड़ी के तखत के नीचे, दरवाजे के पीछे छिपना चाहिए। या तो फिर हमें मेज़ मेज़ लकड़ी के तखत के नीचे या दरवाजे के पीछे छिपना चाहिए। देखो स्टूडेंट्स, आपको ये चित्र पर दिखाई दे रहा है ना कि वो औरत जो है वो देखो किस तरह मेज़ के नीचे छिपकर बैठी हुई है और वो जो लड़का है वो दरवाजे की तरफ बैठा है। तो इस तरह ये लोग अपना बचाव कर रहे हैं। ओके, बाढ़। लगातार अधिक बारिश होने पर नदी नाले पानी से भरकर बहने लगते हैं। स्टूडेंट्स, अब देखो जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो नदी नाले ये सब पानी से भरकर बहने लगते हैं। नदी के आसपास के गांवों, बस्तियों, इमारतों आदि में पानी भरने लगता है। और स्टूडेंट्स, बारिश होती है तो जो पानी रहता है तो वह पानी नदी के आसपास के गांवों, बस्तियों, इमारतों आदि में पानी भरने लगता है। फसलें नष्ट हो जाती हैं और जिसके कारण स्टूडेंट्स क्या होता है, जो फसलें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं। पानी के बढ़ने की सूचना प्राप्त होते ही हमें सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाना चाहिए। स्टूडेंट्स, और जैसे ही हमें पानी के बढ़ने की सूचना प्राप्त हो तो वैसे ही हमें सुरक्षित स्थान पर चले जाना चाहिए। देखो आपको ये चित्र पर दिखाई दे रहा है ना कि वो लोग किस तरह बाढ़ से अपना बचाव कर रहे हैं। ओके।
सुनामी। समुद्र के तल में भूकंप आने पर ऊंची ऊंची लहरें उत्पन्न होती हैं, यही सुनामी है। सुनामी की सूचना मिलते ही तटवर्ती प्रदेश में रहने वाले लोगों को तुरंत ही सुरक्षित स्थानों पर चले जाना चाहिए। हमें समुद्र तट को पाट कर बस्तियां नहीं बनानी चाहिए। सुनामी के पूर्व सूचना देने वाले यंत्र आजकल विकसित हो रहे हैं। स्टूडेंट्स, भूकंप तो धरती पर आता है तो इससे क्या होता है? चट्टानें हिलती हैं, घर टूटते हैं, सब चीज़ें स्टूडेंट्स हिलने लगती हैं और समुद्र में भी भूकंप आता है तो वो भूकंप से क्या होता है? समुद्र का जो पानी है उससे बहुत ऊंची ऊंची लहरें बनती हैं। इतनी ऊंची लहरें बनती हैं कि इंसान उसके सामने बहुत छोटा दिखाई देता है। ओके, तो यही ऊंची ऊंची लहरें क्या कहलाती हैं स्टूडेंट? सुनामी। ओके, उसके आसपास जो रहते हैं लोग तो सुनामी की भी सूचना दी जाती है, तो हमें तुरंत ही सुरक्षित स्थान पर चले जाना चाहिए। ओके, अब समुद्र तट के आसपास भी बहुत सारी बस्तियां स्टूडेंट्स बनाई जाती हैं, पर ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि पता नहीं कि कब सुनामी आ जाए, तो उनके किनारे बस्तियां नहीं बनाना चाहिए। और सरकार की तरफ से हम सबको एक सूचना मिल जाती है ताकि हम अपने आप को सुरक्षित कर सकें। ओके स्टूडेंट्स, तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये लेसन समझ में आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.